फूल मुर्जाए तो फिर से वो कभी खिलता नहीं, कब कहा हमने की वो हमसे अब मिलता नहीं, कुछ बदल सा वो गया है, बस यही है अब गिला, हां मिला करता है वो, पर हसके अब मिलता नहीं. अपने हर किरदार को पूरी शिद्दर्थ से जीने के बावजूर, एक ग्रहनी हमेशा अपने आपको उपेक्षित महसूस करती है, जबकि किसी भी कहानी की अपसरा, या किसी चलचित्र की नाईका, जो उसी के जैसे किरदार को कुछ तेर परदे पर जी कर, लाखों दिलों पर राज करती है, तो मेरी यह कविता, उसी ग्रहनी की शिकायत है, तो सुनिये. करते जो तारीफ तुम मेरी, मैं भी खुद पर इतराती, गीत जो लिखते मुझ पर तो पत्नी से प्रेयसी बन जाती. चूला चौका करते करते अपने को में बिसर गई, और कहानी की वो अपसरा प्रेयम में पढ़कर निखर गई, कभी तो आटा मलते मलते चेहरे पर लग जाता है, कभी जरा सा ध्यान हटा, कुछ चूले पर जल जाता है. बच्चों के प्रश्णों का हल मैं रोज ढूंटी रहती हूँ, एक एक कर बिखरे पने रोज जोड़ती रहती हूँ. देड़ तुम्हें हो जाए जो दफ्तर को तो पश्चा ताप रहे, क्यों ना जल्दी उटपाई मैं, दिल में ये संताप रहे. खाना आज बना बढ़िया है, फोन नहीं क्यों किया कभी, और कई है शिकायतें, ऐसी कितनी सूची में अभी. कभी नहीं कहते की, इन कपड़ों में कितना जच्चती हो, मेरे मन को भाती हो, जब कर श्रिंगार यूं सर्चती हो. जिम्मेदारियों के बोश तले, वो फुर्सत के पल दबे पड़े, तुम रहते मसरूफ कभी, मुझको भी रहते काम बड़े. इस परिणे सुत्र का प्रियतम, प्रेम ही तो आधार रहा, हर दिन के शिकवे शिकायतों में, खोने लगा वो प्यार कहां. कितने ही किरदार जीए हैं, मैंने कितनी शिद्दत से, पर ना पाई प्रशंसा तुम से, मैंने कितनी मुद्दत से. रोज वो चलचित्र की नाईका मुझसे किरदार में ढल जाती, पर मैं ही क्यों ना बस फिर सच मुझ की नाईका कहलाती, गीत जो लिखते मुझ पर तो पत्नी से प्रियसी बन जाती. और अब कुछ खयाल पेश करती हैं, खड़ा है कडगरे में आज फिर वो सामने मेरे, चलो फिर आज ये मुकदमा हम हार जाते हैं, तुम्हें कहते सरे बाजार जूटा ये नहीं होगा, चलो अपने को ही इस बार जूटा हम बताते हैं. फूल मुर्जाए तो फिर से वो कभी खिलता नहीं, कब कहा हमने की वो हम से अब मिलता नहीं, कुछ बदल सा वो गया है, बस यही है अब गिला, हां मिला करता है वो पर हस के अब मिलता नहीं.